ओके बच्चो यह आप लोगों के टेंस का वीडियो नमबर 18 और हम बात कर रहे हैं चालू वर्तमान काल की यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर जो ब्लैंक्स है बराबर बच्चो यह सभी ब्लैंक्स आपको कॉपी में एक्सेसाइस के रूप में लिखनी है विद आंसर ब दाबर चीक है और उसके बाद यह पांट सेंटेंस भी आपको टुबल एच क्वेशन हो वाल है यह भी आपको बनाने है एक्सेसाइस के रूप में और उसके बाद इस एक्सेसाइस भी आप लोगों ने आगे की है मैं दो-दो प्रस्चन के उपर कैमेरा रखता हूँ इसको भी आपको प्रस्चन वाल वाकिय लिखना है और किस से प्रस्चन बनेगा वह एक ही ऑप्शन लिखना है बाकी के गलत वाले जो तीने वह आपको निकाल देना है यह दूसरा, यह तीसरा वाला, यह चोते में एक option इधर है, और बाकी के space पर है, तिन, और यह पांच वाला है, परबर बच्चो, तो इस प्रकार से आपको, इसके exercise आप लोगों को करनी है, परबर, और कोई भी complication हो, दिकत हो, न समझ में आए, आप बिंदास मुझे, कोल करके पूछ सकते हो, परबर, और यह जो 10 का जो topic है, 10 के जो videos है, topic है, वो standard, मैं तो ऐसा बो लोग 8 से लेकर 12, स्टांडर 12 तक सभी को यह उपयोग होते है, सभी के लिए यह, परबर, तो चाहिए मैं standard 10 बोलू, या 12 बोलू, या 11 बोलू, या 9 बोलू, लेकिन यह सभी के लिए यह common topic है, 10 वाला, बरबर, तो आप, इसका, कोई भी standard का बच्चा हो, चाहिए 8 बी वाला हो, या 12 बी वाला हो, परबर, सभी के लिए theory, कोमनी है, परबर बच्चो, और कोई भी दिगत हो, प्रोब्लेम हो, तो आप मुझे पूछ सकते हो, exercise आपको compulsory लिखनी है, परबर, और हम, अब आगे बात करेंगे, next वीडियो से, बात करेंगे हम, तो, past continuous tense की, यानि की, चालू भुत्काल की, चीक है,